तो दोस्तो आप सभी ने देखा कि जैसी मेरे फोन पे कॉल आया ना और जैसी मैंने हेलो कहा तो वो जो कॉल है वो उठ गया इसी तरीके से जैसी मैंने नो कहा ना तो वो जो कॉल है अपने आप कट गया तो है ना दोस्तो काफी कमाल की ट्रिक मुझे अपने फोन को बिल्कुल भी टच नहीं करना पड़ा और मैंने अपने अवाज की मदद से उस कॉल को उठाया भी और कॉल को कट भी कर दिया तो दोस्तों इस setting को इस trick को अगर आप भी अपने किसी भी phone में करना चाथे हैं और अपने सारे दोस्तों को चुकाना चाथे हैं तो बस इस video का पूरा देखते रहिए इस video के अंदर आप सभी को कैसी खूफिया setting के बार बताऊंगा जिस setting को अगर आप अपने किसी भी phone में कर लेते हैं चाहे आप किसी भी company का phone इस्तमाल करते हो उस phone में कर लेते हैं तो आप भी अपने अवाज की मदद से phone को बिना touch के हुए किसी भी call को hello और no कहकर उठा सकते हैं और उसे काट भी सकते हैं और ये सब देखकर आपके जितने भी दोस्त होंगे न वो तो पूरी तरीकी से चौंक जाएंगे और आप से पूछने लगेंगे कि भाय आप कौन सा phone इस्तमाल करते हैं या फिर आपने अपने phone में कौन सी setting की ह तो अगर आप जानना चाते हैं कौन सी setting है किस तरीकी से setting को क्या जाएगा तो चलिए अब करते हैं वीडियो को start तो नीचे आपको लाल कलर का subscribe क का button नज़र आजाएगा इसके उपर क्लिक करके channel को आपको जरूर से subscribe कर लेना है बगल में आपको एक छोटा सा गंटी नजर आएगा तो इससे आपको दबा देना है उसके बाद आपको all के उपर click कर देना है इसके बाद आप सभी को चले ज कर देना है अब जैसी यह सेंड करेंगे न तो चलिए आप मैं आपको बता देता हूं यह कौन सी सैटिंग है जिसकी मदद से आप अपने फोन को बिना टच के हुए अपने आवाज की मदद से उठा भी सकते हैं और उसे कट भी कर सकते हैं तो इसके लिए आप सभी को अपने में एक application को डाउनलोड कर लेना है इस application का link को मिल जा रिटके description में तो हांथ से आप से डाउनलोड कर लीजेगा डाउनलोड करने के बाद नीचे आपको next के बिटन पर इस तरीके से क्लिक करना है और आपको start कर लेना है उसके बाद दूस्तों यहाँ पर आपको कुछ permission को allow करना है तो यहाँ पर आपको इन permission को इस तरीके से allow कर देना है और यहाँ पर आपको back चले जाना है back जाने के बाद दूस्तों यहाँ पर आपको कुछ और permission को allow करना है और यहाँ पर आपको exciting को on कर देना है ताकि यह जो application है आपके phone में अच्छी तरीके से काम कर सके उसके बाद आपको back चले जाना है और आपको ok कर देना है जैसी आप ok करेंगे न उसके बाद जब भी आपके phone पर कोई call आएगा तो hello बोल कर आप उस call को उठा सकते हैं और no कहकर उस call को आप cut भी कर सकते हैं